नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel SB medicine में। आज हम रिव्यू करेंगे spenzo 0.5 mg tablet के बारे में। इसके क्या क्या उपयोग हैं, फ़ायदे हैं, सावधानियाँ और आपको क्या क्या दुष्प्रभाव हो सकते हैं, जानकारी के लिए इस video को पूरा जरूर देखें। और अगर आपने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि आपको हर video की नोटिफिकेशन मिलती रहे। Spenzo 0.5 mg tablet Intas pharmaceuticals का बेस्ट क्वालिटी प्रोडक्ट है, जिसकी प्राइस होती है इकतालीस रुपये पचास पैसे पर टेन टेबलेट्स। इसका कंटेंट्स होता है फ्लूपेंटिक्सोल हाइड्रोक्लोराइड जीरो पॉइंट पाँच एम जी। इस टेबलेट का यूज़ आप डॉक्टर की सलाह के अनुसार ही करें। ये टेबलेट आपको डॉक्टर के प्रिस्क्राइब पे सभी मेडिकल स्टोर पे मिल जाएगी। Spenzo 0.5 mg tablet एक टिपिकल एंटीसाइकोटिक मेडिसिन है। इस टेबलेट का उपयोग सिजोफ्रेनिया में किया जाता है। इनके साथ ही अगर आपको बाइपोलर डिसऑर्डर की प्रॉब्लम्स हैं, आप डिप्रेशन के शिकार हो गए हो, तब भी इस टेबलेट का यूज़ आपके लिए बहुत ही लाभदायक है। सिजोफ्रेनिया एक तरह का मानसिक विकार है जिसमें व्यक्ति की सोचने की क्षमता, उसकी फीलिंग्स और उसका बिहेव असामान्य रूप से यानी एबनॉर्मल हो जाता है। तब ये टेबलेट ब्रेन में केमिकल इम्बैलेंस को ठीक करने में आपकी मदद करती हैं और आपके विचार और आपके व्यवहार को बेहतर बनाती हैं। और बाइपोलर डिसऑर्डर में ये टेबलेट आपके ब्रेन में नर्व एक्टिविटी के नॉर्मल बैलेंस को ठीक करने में आपकी हेल्प करती हैं। यह आपके बार बार मूड में बदलाव को रोकते हैं और आपको एक्साइटेड महसूस कराने में आपकी हेल्प करती हैं। और डिप्रेशन में आपको चिंता और तनाव से आराम देते हैं। आपको अच्छी नींद मिले, इसमें भी आप आपकी काफ़ी हेल्प करेगी और आपके जो एनर्जी लेवल है आपका, उसे बढ़ाने में ये काफ़ी आपकी हेल्प करती हैं। ये टेबलेट ब्रेन में डोपामाइन नाम के केमिकल मैसेंजर की एक्टिविटी को ब्लॉक करती हैं, जो आपके मूड और विचारों को प्रभावित करते हैं। सावधानी की अगर बात करें तो हाई कोलेस्ट्रॉल और ब्लड शुगर में इस टेबलेट के यूज़ के समय आप डॉक्टर की निगरानी में रहें, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। साथ ही अगर आपको कोई सीवियर डिसीज़ है तो आप इसका यूज़ ना करें। और अगर कोई प्रेग्नेंट लेडी है या फिर कोई ब्रेस्ट फीडिंग मदर है तो ये सभी लोग भी इसका यूज़ करने से पहले डॉक्टर से सलाह ज़रूर लें, उसके बाद ही इसका यूज़ करें। डोज़ की अगर बात करें तो नॉर्मली से दिन में एक बार आपको लेने की सलाह दी जा सकती है, पर अलग अलग मरीज और उनकी स्थिति के अनुसार डॉक्टर्स इसका डोज चेंज भी कर सकते हैं। अब जान लेते हैं इसके होने वाले साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो जो कॉमन साइड इफ़ेक्ट आपको नज़र आ सकते हैं वो हैं नींद आना, चक्कर आना, मुंह सूखना और मरीज के व्यवहार में और बोलचाल में कुछ असामान्य बदलाव आ सकते हैं। हो सकता है इन सभी साइड इफ़ेक्ट के अलावा भी आपको कोई दूसरे साइड इफ़ेक्ट नजर आए। अगर कोई दूसरे साइड इफ़ेक्ट आपको दिखते हैं तब ऐसे में आप इसका यूज़ बंद करें और तुरंत अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें। तो फ्रेंड्स, उम्मीद है आपको video ज़रूर पसंद आया होगा। अगर video अच्छा लगा है तो इसे Like करें, Comment करें, Share करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.